नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. मकर राशि 28, 29, 30 और 31 मार्च इतिहास बदलेगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत सुंदर से योग हैं, लेकिन तीन संकेत जब रहें सावधान। आज का दिन हम बात कर रहे हैं 28 और 29 मार्च की। मौज मस्ती और आनंद से भरा रहेगा क्योंकि आप जिंदगी को पूरी तरह जिएंगे। और 28 और 29 मार्च को 12वें भाव का चंद्रमा शनिदेव के साथ मिलकर आपको फौरी तौर पर मज़े लेने की जो आपकी प्रवृत्ति है उस पर काबू रखने की सलाह देते हैं और मनोरंजन पर ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करने से भी बचिएगा। साथ ही बिना कुछ खास किए आप आसानी से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में कामयाब रहेंगे। एक लंबा दौर जो काफ़ी समय से आपको दबोचे हुए था वो खत्म हो चुका है, क्योंकि अब जल्दी ही आपको आपका किस्मत साथ देगा आपका और आपको जीवन साथी मिलने वाला है या आपके लव मिलने वाली है। आपको आपके आपने भली भांति काम किया है, इसलिए आप उसके फ़ायदे लेने का समय है। आपको अपने दायरे से बाहर निकलकर ऐसे लोगों से मिलने जुलने की आवश्यकता है जो ऊंची जगहों पर हो। मुमकिन है आपके माता पिता और आपके जीवन साथी को कुछ शानदार आशीर्वाद दे, जिसके चलते आपके वैवाहिक जीवन में और निखार आएगा। वैसे भी बुध और शुक्र का यहाँ पर बन रहा है राजयोग और वो भी लक्ष्मी नारायण योग, तो आपके जीवन में किस्मत को चमकाएगा ही। और वैसे भी शुक्रदेव जीवन में ग्लैमर बढ़ाते हैं, राजसी ठाट देते हैं, तो वो अब आप भोगने को तैयार रहें। लेकिन यहाँ पर चूंकि केतु शनि का युति चल रहा है, इसलिए धन के मामलों में सतर्क रहिएगा और वाहन चलाने से थोड़ी सी सावधानी रखिएगा। वैसे भ्रम की स्थिति दिख रही है, विद्यार्थियों के लिए भी कोई खास समय नहीं है, पर हाँ आप सावधान रहें। कोर्ट कचहरी के मामलों में थोड़ी भागदौड़ दिख रही है और वाद विवाद से दूर रहने की आपको सलाह दी जाती है। जरूरी सामान का ख्याल खुद जरूर रखिएगा। अब बात करते हैं 30 और 31 मार्च की। लग्न का चंद्रमा किस्मत चमकाएगा, बहुत सुंदर सा समय है, आपका आकर्षण बढ़ा रहेगा, सभी आपके जो भी कार्य हैं वो पूरे होंगे, अच्छा पहनेंगे, अच्छा खाएंगे और यहाँ पर यात्रा से आपको लाभ होगा। वैवाहिक जीवन में मधुरता बनी रहेगी, धन आता रहेगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत सुंदर योग है, पढ़ा पढ़ने में मन लगेगा, पढ़ा हुआ याद रहेगा, आप आगे की प्लानिंग कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए बहुत शुभ समय है, लेकिन हाँ आपको खास सलाह दी जाती है, केसर और हल्दी का तिलक लगाते रहिएगा, इससे आपके जीवन में सुखता बरकरार रहेगी, आती रहेगी। अब हम अगर करें आपके परिवार की, तो घर में खुशहाली आएगी और सभी खुशनुमा वातावरण में रहिएगा। आपके व्यापार में ज़बरदस्त इजाफा होगा, धन संचय कर पाने में सफल होंगे और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी यह हफ्ता मत ये जो 4 दिन है बहुत अच्छे रहेंगे। शुक्र की दूसरे भाव में जब उपस्थिति होगी, यानी एक तो यहाँ पर शुक्र और बुध एक साथ मिलकर आपको अच्छा खाने का मौका देंगे, अच्छा पहनने का मौका देंगे और रिश्तेदारों और मित्रों के साथ आनंद भरा समय बिताने का मौका देंगे। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके द्वादश भाव में होगा। उस समय आप आध्यात्मिक गतिविधियों में आपका मन काफ़ी लगेगा और धार्मिक क्रियाकलापों पर आप अच्छा खासा खर्च भी करेंगे। केसर हल्दी का तिलक जरूर लगाइएगा, जिससे कि देवगुरु बृहस्पति का शुभ फल आपको प्राप्त होता रहेगा। अगर लव की बात करें, पंचम भाव में मंगल की उपस्थिति के कारण थोड़ा सा रूखापन है और बृहस्पति की दृष्टि 28 मार्च तक आपके प्रेम जीवन को पुष्पित और पल्लवित तो करेगी, पर प्यार में समय बहुत कीमती होता है। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें और अपनी लव को आपको जानने का पूरा मौका दें, जिससे आप में बॉन्डिंग बढ़ेगी। अगर आप विवाहित हैं तो आपके लिए ग्रहों की स्थिति अनुकूल है। जीवन साथी आपके लाभ का माध्यम बन सकती है, यानी आपको अपने जीवन साथी से लाभ होगा और आपके साथ हंसी खुशी दाम्पत्य जीवन के पलों का साक्षी बन सकते हैं। यानी कि वैवाहिक जीवन के लिए अति उत्तम समय है। आप इस समय को एंजॉय कीजिए अपने तरीके से, और क्योंकि उनको आपको एक दूसरे के साथ रहना है तो बेहतर फील कर, करवाइए। हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।